ना सैंडविच, ना समोसा और ना ही पकोड़े। आज हम आपके साथ मटर से बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी नाश्ते की रेसिपी शेयर करने वाले हैं, जिसे आप हल्की फुल्की भूख में कभी भी बनाकर कुछ ही मिनटों में खा सकते हैं। तो फिर चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं और जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं।
नमस्कार, Rekha Panwar's Kitchen में आपका स्वागत है।
मटर का सीज़न चल रहा है तो आज के इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने आधा कप ताज़ी मटर ली है। लेकिन यदि आपके पास ताज़ा मटर नहीं है तो इसके बजाय आप फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सी जार और इसमें हम डाल देंगे दो हरी मिर्ची। यदि आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो दो की बजाय आप तीन या चार हरी मिर्ची भी ले सकते हैं। पहले हम इसे पीस लेंगे और इस तरीके से देखिए हमने मिर्ची का पेस्ट बना लिया है। इसके बाद हम डालेंगे इसमें ये मटर के दाने, क्योंकि मटर को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पीसना है। बस इस तरीके से पल्स मोड में चलाते हुए हल्का सा दरदरा करना है, क्योंकि हम यदि मटर का पेस्ट बना लेंगे तो नाश्ता हमारा खाने में इतना क्रिस्पी नहीं बनेगा। आप देख सकते हैं कि मैंने दाने को थोड़ा सा दरदरा ही पीसा है। आप चाहे तो इसे इमाम दस्ते में भी कूट करके हल्का सा दरदरा कर सकते हैं। तो चलिए इसे रख देते हैं हम साइड में और इसके बाद मैंने यहाँ पर एक बिल्कुल छोटी साइज़ का आलू लिया है। आलू टोटल ऑप्शनल है, यदि आप पसंद नहीं करते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो आलू को छील करके हमें इस तरीके से कद्दूकस करना है और इनके इस तरीके से लच्छे तैयार कर लेंगे। आलू में स्टार्च बहुत होता है, इसलिए हम आलू को दो से तीन बार साफ पानी से धो लेंगे ताकि आलू का सारा स्टार्च निकल जाए। इसके बाद पैन में हम लगभग एक से दो छोटी चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल के बजाय आप चाहें तो यहाँ पर घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है, हम इसमें एक चुटकी हींग और इसी के साथ में आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। आप चाहें तो इसे बिना ऑयल से भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरीके से हींग और जीरे का तड़का लगाकर यदि हम नाश्ता बनाएँगे तो नाश्ते का स्वाद बढ़ जाएगा। अब हम इसमें दो कप पानी डाल देंगे। गैस का फ्लेम हम इस समय हाई रखेंगे। आधी छोटी चम्मच सफ़ेद तिल और स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे। पानी भी हल्का सा गर्म होने लगा है तो हम इसमें ये मटर और इसी के साथ कद्दूकस किया हुआ ये आलू भी डाल देंगे। आलू को पानी में से अच्छे से निचोड़ कर डालेंगे और इन्हें दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर उबलने देंगे। इसी के साथ हम इसमें बारीक कट किया हुआ हरा धनिया भी डाल रहे हैं। बस मटर और आलू हल्के से सॉफ्ट हो जाने चाहिए, इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। तो यहाँ पर लगभग दो मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि पानी भी अच्छे से उबलने लगा है।
तो अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा कर लेंगे। यहाँ पर आलू और मटर भी हल्के से सॉफ्ट होने लग गए हैं, क्योंकि अब हम इसमें डालने वाले हैं सूजी। तो यहाँ पर मैंने एक कप सूजी ली है। सूजी आप यहाँ पर बारीक वाली ही लीजिए। यदि मोटी सूजी लेते हैं तो इसे मिक्स जार में हल्का सा पीस लीजिए और इसे अच्छे से मिला लेंगे। वैसे दो कप पानी के हिसाब से एक कप सूजी सफिशिएंट है, लेकिन फिर भी यदि आपको लगता है कि आपको डो गीला है तो आप अपने हिसाब से इसमें एक से दो छोटी चम्मच सूजी और डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने सिर्फ एक कप सूजी ली है और आप देखिए डो बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम इसे ढक देंगे और गैस का फ्लेम बंद करके इसे 10 मिनट के लिए इस तरीके से छोड़ देंगे ताकि भाप में ये और भी अच्छे से पक जाए। और यहाँ पर आप देखिए 10 मिनट हो गए हैं, डो भी हल्का सा ठंडा होने लगा है। तो अब मैं इसमें ये थोड़ी सी सूखी लाल मिर्च डाल रही हूँ, जिसे मैंने इस तरीके से बिल्कुल पतला पतला कट कर लिया था। अगर हम ये मिर्ची पहले ही पानी में डाल देते तो नाश्ते का कलर हल्का सा चेंज हो जाता, इसलिए मैं ये मिर्ची सबसे लास्ट में डाल रही हूँ ताकि नाश्ते का कलर हमारा बिल्कुल ग्रीन ही रहे। तो यहाँ पर आप देखिए हमने इन्हें अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे डाल देंगे एक ट्रे में, जिसे मैंने पहले ही ऑयल से ग्रीस करके रख लिया था। डो अभी हल्का सा गर्म है, इसलिए इसे स्पैचुला या कटोरी की हेल्प से अच्छे से सेट कर लेंगे और इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो लगभग पाँच से सात मिनट हो गए हैं और डो भी हल्का सा ठंडा हो गया है। तो अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो आज के इस नाश्ते को मैं ट्रायंगल शेप दे रही हूँ ताकि दिखने में ये ज़्यादा अच्छा लगेगा, लेकिन आप अपनी पसंद से इसे कोई भी शेप दे सकते हैं। आप चाहें तो छोटी-छोटी सी बॉल्स भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमने छोटे-छोटे से ट्रायंगल्स बनाकर रेडी कर लिए हैं और देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। सूजी अच्छे से पक चुकी है, इसलिए देखिए बिल्कुल भी नहीं चिपक रही है और आसानी से ये कट भी हो रहे हैं। तो चलिए इन्हें हम रख देते हैं एक प्लेट में। आप चाहे तो इन्हें और भी छोटा शेप कर सकते हैं और इस तरीके से बिल्कुल छोटे-छोटे से ट्रायंगल्स भी बना करके तैयार कर सकते हैं। आप चाहे तो इस तरीके से इन्हें कट करके और फ्रीज़ में रख दीजिए और सुबह या शाम जब कभी आपको नाश्ता करने का मन करे तब आप तुरंत इन्हें फ्राई कीजिए। तो चलिए हम भी इन्हें फ्राई कर लेते हैं। इधर पैन में ऑयल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। इन्हें फ्राई करने के लिए हमें मीडियम हॉट ऑयल चाहिए, क्योंकि सूजी अच्छे से पकी हुई है इसलिए हमें इसे पकाना नहीं है, सिर्फ इन्हें हमें क्रिस्पी ही करना है। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर इन्हें उलट पुलट करके क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। यदि आप इन्हें ठंडे तेल में या लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये ऑयल में जाने के बाद बिखर जाएँगे और बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग चार से पाँच मिनट लगे हैं हाई फ्लेम पर इन्हें फ्राई करते हुए और बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। इनके कलर से ही समझ में आ रहा है ना कि नाश्ता हमारा कितना क्रिस्पी बना है।
तो दिखने में ये जितना क्रिस्पी है, खाने में उससे भी ज़्यादा ये टेस्टी भी है और ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। मैंने इन्हें डीप फ्राई किया है, लेकिन आप चाहें तो इन्हें शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, तब भी ये उतने ही क्रिस्पी बनेंगे। तो गर्मा गर्म इस मटर के नाश्ते को आप फ्राई की हुई हरी मिर्ची, सॉस या किसी भी चटनी के साथ खाइए। और यदि आपको मेरी ये आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आप इसे एक लाइक ज़रूर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।